ये जीवन यूं ही चलता रहेगा दोस्त, अपने आप पर यकीन रखो, उस मालिक पर, उस परमात्मा पर यकीन रखो और धैर्य के साथ नियमित रूप से लगे रहो, सुकून के साथ जो आप चाहते हैं वो प्राप्त कर लेंगे। अगर आप भागम भाग करोगे, ये हो रहा है, वो रहा है, ये भी नहीं मिल रहा, वो भी नहीं मिल रहा, ये क्या हो गया, इससे कुछ होना जाना नहीं है, बस ज़िंदगी का सुकून है वो ही चला जाना है। तो नियमितता रखिए, विश्वास रखिए अपने आप पर, अपने मालिक के ऊपर और कर्म करते रहिए, सब अच्छा होगा। पहला सवाल आपके लिए, रीट मुख्य परीक्षा हेतु हिंदी की अपनी टेस्ट सीरीज चल रही है। निम्नांकित में तद्भव शब्द है और ये ग्रेड सेकंड के अंदर आए हुए सवाल यहाँ पर मैं शामिल कर रहा हूँ व्याकरण के इस सीरीज में। निम्नांकित में तद्भव शब्द है रजत, विकट, कटक, कंगन। निम्नांकित में तद्भव शब्द है तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा बंधुओं क्या, चार नंबर कंगन, इसको यहाँ पर माना गया है। इसका तत्सम क्या होगा आप कमेंट करके बताइएगा, आपको अगर पता है तो, नहीं है तो मैं कमेंट करके आपको बाद में या नेक्स्ट वाली सीरीज में बता दूंगा। सवाल है, किस विकल्प में सभी शब्द विदेशी मूल के हैं? किस विकल्प में? मकान, दरवाजा, कपड़ा, पतलून, मिठाई, हलवा, स्याही, पुस्तक। किस विकल्प में सभी शब्द विदेशी मूल के हैं? तो कौन सा विकल्प हो जाएगा सही? किस विकल्प में? एक नंबर में मकान और दरवाजा जो शब्द है विदेशी मूल के हैं। तीन नंबर सवाल है, विशेषण से निर्मित भाववाचक संज्ञा है। विशेषण होगा, उस विशेषण से निर्मित जो भाववाचक संज्ञा बनी है वो विकल्प आपको चुनना है। भव्यता, चाल चलन, परिहास या फिर बचपन। बताइए। अगर अच्छा लगता है मेरा ये प्रयास तो सभी बंधु लाइक शेयर कर दिया करें और पहली बार देखने वाले सभी सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लेना। तो देखिए, अपना जो पहला विकल्प है भव्यता, ये विशेषण से निर्मित भाववाचक संज्ञा है और विशेषण क्या है ये आप कमेंट करके बताइएगा, आपको आसान है बिल्कुल, बता ही देंगे आप। चार नंबर सवाल है, किस वाक्य में मध्यम पुरुष सर्वनाम प्रयुक्त हुआ है? मध्यम पुरुष, ठीक है, न कि उत्तम पुरुष, न कि अन्य पुरुष, मध्यम पुरुष। मैंने अपना काम कर लिया, माफ करें, मैंने अपना काम कर लिया है। आप गांव से कब आए? आप काज महाकाज, वह अपने आप चला जाएगा।
तो मध्यम पुरुष, ये देखिए साहब मध्यम पुरुष दो नंबर विकल्प। आप गांव से कब आए, आप गांव से कब आए, मध्यम पुरुष सर्वनाम प्रयुक्त यहाँ पर हुआ है। सवाल है निम्नांकित में विशेषण से बनी भाववाचक संज्ञा है। आपसे पूछ लिया जाए कि निम्न में से विशेषण से विशेषण से बनी भाववाचक संज्ञा कौन सी है? लड़कपन, दानवता, ममता या नवीनता। तो उत्तर हो जाएगा बंधुओं क्या? चार नंबर, नवीनता, विशेषण से बनी भाववाचक संज्ञा। इनमें से कौन सा विशेषण शब्द संज्ञा से निर्मित है? विशेषण शब्द बना है लेकिन किससे बना है? संज्ञा से बना है। वो विकल्प आप माफ कीजिए संज्ञा से निर्मित नहीं है। कौन सा विकल्प है जो, कौन सा विशेषण शब्द है यहाँ पर जो संज्ञा से है, जो निर्मित नहीं है, संज्ञा से नहीं बना है, यानी कि तीन बने एक नहीं बना है। मानवीय, वार्षिक, अधिकाधिक या ग्रामीण। तीन तो संज्ञा से निर्मित है, एक संज्ञा से निर्मित नहीं है। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना क्या? तीन नंबर, अधिकाधिक, ये अपने संज्ञा से निर्मित नहीं है। ठीक है, सवाल है यहाँ पर अब शिक्षण विधियों के सवाल शामिल कर लिए मैंने। वाक्य रचना व शब्दों के उचित प्रयोग का अभ्यास किया जाता है। वाक्य की रचना और शब्दों के उचित अभ्यास का प्रयोग किस में किया जाता है? श्रुत लेखन द्वारा, फ्लैश कार्ड द्वारा, अमात्रिक शब्द द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर उत्तर माना गया अपने साथियों दो नंबर, फ्लैश कार्ड द्वारा। वाक्य रचना और शब्दों के उचित प्रयोग का अभ्यास फ्लैश कार्डों के द्वारा किया जाता है। अगर आपसे पूछ ले कि दृश्य श्रव्य उपकरणों के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी कि तीन कथन तो यहाँ पर क्या होंगे? सत्य होंगे, और एक कथन असत्य होगा जो इससे रिलेट नहीं करता, संबंध नहीं है। देखिए ये अधिगम प्रक्रिया को, ये कौन? दृश्य श्रव्य उपकरण, ये अधिगम प्रक्रिया को सरल बनाने के साधन मात्र हैं, शाब्दिकता में कमी करते हैं ये, शिक्षक का स्थान ले लेते हैं ये, या उपकरणों के प्रयोग से अधिगम सुगम बनता है। कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन सत्य नहीं है यहाँ पर? तीन नंबर, ये सत्य नहीं है। इसमें क्या लिखा है कि शिक्षक का स्थान ले लेते हैं, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर लिख दिया कि दृश्य श्रव्य जो उपकरण वो शिक्षक का स्थान ले लेते हैं, ऐसी बात नहीं है, शिक्षक का स्थान नहीं लेते, वो उनका अपनी उपयोगिता है, शिक्षक की अपनी उपयोगिता है।
दस नंबर सवाल है, कक्षा शिक्षण में उच्चारण में एक रूपता लाने में सहायक होगी। कक्षा के अंदर कोई मास्टर शिक्षण करवा रहा है और वहाँ पर उच्चारण के अंदर एक रूपता लाने के अंदर जो हेल्पफुल विधि होगी वो कौन सी होगी? सूत्र विधि, भाषा शिक्षण यंत्र विधि, व्याख्यान विधि या इनमें से कोई नहीं। बताइए। सूत्र, भाषा शिक्षण, व्याख्यान या इनमें से कोई नहीं। उत्तर हो जाएगा अपना दो नंबर, भाषा शिक्षण यंत्र विधि। ये कक्षा में, कक्षा के जो शिक्षण है उसके अंदर उच्चारण में एक रूपता लाने के लिए सहायक सिद्ध होगी साहब भाषा शिक्षण यंत्र विधि। दो नंबर विकल्प यहाँ पर अपना सही हो जाएगा। ग्यारह नंबर सवाल है, अगर आपसे पूछ लिया जाए क्या कि कार्ड पर लिखे शब्दों का चित्रों के साथ, कार्ड पर शब्द लिखे गए हैं और उनका चित्रों के साथ क्या करना, मिलान करने का कार्य किया जाता है, वो विधि कौन सी है? शब्दों का, कार्ड पर लिखे शब्दों का चित्रों के साथ मिलान करने का जो काम किया जाता है वो विधि कौन सी है? साहचर्य विधि, वाचन विधि, कहानी विधि या फिर ध्वनि साम्य विधि। बताइए। उत्तर हो जाएगा एक नंबर, वो है अपने साहचर्य विधि। और साहचर्य जो विधि है इसके प्रवर्तक कौन है, कमेंट करके आप बताइएगा। बारह नंबर सवाल है, आगमन विधि की विशेषता नहीं है। आगमन विधि की विशेषता नहीं है। ये मनोवैज्ञानिक विधि है, ठीक है जी। इसमें छात्र अधिक सक्रिय रहते हैं, ठीक है जी। उदाहरण की सहायता से नियम बताए जाते हैं, बनाए जाते हैं, ये भी सही है। सामान्य से विशेष की ओर छात्रों की वृत्ति दिखाई पड़ती है। तो कौन सी विशेषता नहीं है? उत्तर हो जाएगा चार नंबर, ठीक है। अगला सवाल है तेरह नंबर, मौन वाचन से रिलेटेड सवाल आपसे पूछे कि मौन वाचन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। मौन वाचन से रिलेटेड तीन कथन यहाँ पर ठीक हो जाएंगे, एक है जो असत्य होगा, गलत होगा, वो कौन सा है देखिए कि स्वाध्याय में रुचि बढ़ाता है मौन वाचन, ज्ञान की परिधि को विस्तृत करना है, सभी स्तर की कक्षाओं के लिए उपयोगी है या अवकाश का सदुपयोग करना सिखाता है। कौन सा कथन गलत है, असत्य है, असंगत है? उत्तर हो जाएगा तीन नंबर। इसमें लिखा है कि सभी स्तर की कक्षाओं के लिए उपयोगी है। नहीं भाई साहब, मौन वाचन जो है वो सभी जो कक्षाएं हैं उनके लिए उपयोगी नहीं है। अब कैसे गुरुजी समझे नहीं? आप पहली दूसरी वाले बच्चे को बोल दो कि करो बेटा मौन वाचन करो, उनको कोई पता ही नहीं है, उनको कोई समझ मौन वाचन क्या, मौन वाचन करने के चक्कर में नींद आ जाएगी उनको, ठीक है। तो सभी स्तर की कक्षाओं के लिए उपयोगी है, ये बात यहाँ पर असत्य है।
अगला सवाल है, किसी आदर्श लिखावट का जैसा का तैसा अनुकरण करना कहलाता है। प्रतिलेख, श्रुतिलेख, अनुलेख या इनमें से कोई नहीं। बताओ, किसी आदर्श लिखावट का जैसा का तैसा अनुकरण करना कहलाता है, क्या कहलाता है? उत्तर देखिए, अनुलेख कहलाता है। ठीक है जी। पंद्रह नंबर सवाल है, किसी विद्यार्थी के उच्चारण दोष होने का कारण इनमें से हो सकता है। ये सवाल मैंने आपको पहले ही पूछा था कि किसी के अंदर विद्यार्थी उच्चारण दोष है तो क्या कारण हो सकता है? शुद्ध उच्चारण का ज्ञान न होना, प्रयत्न लाघव, शुद्ध उच्चारण का ज्ञान न होना तथा प्रयत्न लाघव दोनों, या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या बात हो सकती है उच्चारण दोष की? तो उत्तर हो जाएगा तीन नंबर, प्रयत्न, शुद्ध उच्चारण का ज्ञान न होना एक बात ये भी, और प्रयत्न लाघव यानी जल्दी जल्दी बोलने के चक्कर में भी अशुद्धता आ जाती है। अगला सवाल, विद्यार्थी की उपलब्धियों व कमियों का निरंतर रिकॉर्ड रखा जाता है किसके अंदर? पाठांतर्गत मूल्यांकन द्वारा, सतत मूल्यांकन द्वारा, मौखिक मूल्यांकन द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं। एक विद्यार्थी होता है, उसकी उपलब्धियों और जो उसकी कमियां होती हैं उनका निरंतर रिकॉर्ड किसमें रखा जाता है, किसके अंतर्गत रखा जाता है? उत्तर हो जाएगा दो नंबर, सतत मूल्यांकन के द्वारा। ठीक है जी। अगला सवाल देखिए, भाषा प्रयोगशाला विधि की उपयोगिता देखी जा सकती है। जो अपनी भाषा प्रयोगशाला विधि है, ठीक है, इसकी उपयोगिता देखी जा सकती है। अन्य छात्रों के अध्ययन को प्रभावित किए बिना स्वगति से सीखने में अभ्यास को अधिक बल देने के अवसर प्राप्त होंगे इसमें, या भाषा अर्जन के सक्रिय वातावरण निर्माण की अधिक संभावना इसमें, या फिर ये सभी बातें हैं जो ठीक है, सभी के लिए उपयोगी हो सकती है भाषा प्रयोगशाला विधि। तो उत्तर हो जाएगा बंधुओं यहाँ पर चार नंबर, ये सभी। ठीक है, ये थी अपनी आज की कक्षा। लाइक कर दीजिए वीडियो को, सभी बंधुओं तक शेयर कर दीजिए। पहली बार देखने वाले सब्सक्राइबर कोने में जो सब्सक्राइब लिखा है उस पर क्लिक करो, घंटे पर क्लिक करो, ऑल पर क्लिक करो ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलते रहे। मेरा प्रयास निःशुल्क रूप से आपके समक्ष बेहतरीन से बेहतरीन अध्ययन सामग्री उपलब्ध करवाना जो कि परीक्षा के अंदर यकीनन उपयोगी हो। जीके की क्लासेज के लिए, जीके की निःशुल्क रूप से टेस्ट सीरीज चल रही है। अपना जो दूसरा चैनल है नव सृजन क्लासेज, नव सृजन क्लासेज के ऊपर, और शैक्षिक परिदृश्य की भी यहाँ पर मैराथन एक साढ़े तीन घंटे की क्लास डाली हुई है सभी टॉपिक की। इस चैनल पर जाकर नव सृजन क्लासेज पर जाकर आप देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। राजस्थान इतिहास कला संस्कृति के कंप्लीट सवाल यहाँ पर करवा दिए हैं। तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कीजिए और अपना प्यार दिखाइए। फिर मिलता हूँ।